आज मैंने बनाया है सबकी मन परसंद बहुती टेस्टी मौ में गुल जाने वाले चौकलेट आइसक्रिम बहुती कम चीजों से बनाया है मैंने इतनी टेस्टी बनी है कि मार्केट की आइसक्रिम खाना आप छोड़ दोगी बहुती क्रिमी बहुती टेस्टी बहुती स्मूथ बहुत यम्मी यम्मी वाला चॉकलेट आइसक्रीम चलिए जल्दी से बनाते हैं एंड तक पूरा वीडियो देखें आपको समझ में आ जाएगा चॉकलेट आइसक्रीम बनाना बहुती एजी है हाप लीटर की दूद लेना है इसको हम गयास में चड़ा देंगे लो फ्लेम में रेसिपी पसंद आए तो प्लीज मेरी वीडियो को लाइक कर दीजिए और सेर कर दीजिए और प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए दूद बॉयल होने के बाद इसमें 200 ग्राम की सुग रच कर रहे हूं और सबकांच से मिलाना है पांच से 10 मिनिट टक लो फ्लेम में ऐसे हमें से चलाना है दूद को बीच बीच में तो चलाते रहेंगे और 10 मिनिट के लिए इसे Annual Playman में छोड़ देंगे यहां फिले रियू में hydrant 시k ए a became biscuit biscuit को mix Buy में डाल देंगे उसका ज् legal हाइडेंट सी बिस्केट से चोकलेट आइस क्रिम बनाए परफेक्ट चोकलेट आइस क्रिम बनता है टेस्ट बहुत अच्छा आता है और आइस क्रिम बिल्कुल स्मूथी बनता है अभी सारा पाउडर को मैंने यहां पे डाल के सब को अच्छे से मिला लिया है लो फ्लेम में ह इसे 5 मिनट तक पकाना है, 5 मिनट होने के बाद हम इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे, यह रेसिपि आप एक बार बना जाए, आपको पता चलेगा यह चोकले डाइस क्रेम बनाना कितना एजी और कितना टेस्टी है, इन चहराए अभी ठंडा हो गया है तब ही क्या करना है मुक्शर में धाल दें गे और साथी डालना इन हमे फ्रेस क्रिम् यहां पर में लेने हो लग भग पांच्क हम अम डाग लिया है अभी मिक्सेजार में इसे अच्छे से हमें ब्लेंड करना है अच्छे से ब्लेंड करना है देखिए पर्फेक्ट ली ऐसा ही मिक्स्चर हमें बनाना है एकदम स्मूथ मिक्स्चर हमें बनाना है पर्फेक्ट मिक्सर बन गया है चोकलेट आइसक्रीम जमाने के ल कंटेनर हो या कप आपको जिसमें जमाना है उसमें बस इसे ट्रांसफर कर दीजिए और 8 आवर के लिए इसे हमें रेफ्रेजेटर में रख देना है आठ गंटे हो गया है अभी मैं आइस क्रिम को डिमोड कर रहे हूं प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे वीडियो को लाइक कर दीजिए और सेर कर दीजिए प्लैट में आइस क्रिम को अभी निकाल लेंगे ऊपर से च 되고 से देकूरेट कर देंगे अभी आइस क्रिम के कट लगाएंगे मेरे बीटी कि डिमांड पर छोक्लेट कि अपैर आइस क्रिम मेंने बनाया था और आइस क्रिम वैसे ही पर्फिक्ट बना है, मार्केट से भी अच्छा और टेस्टी स्मूथी बना है, मेरे बेटी को तो बहुत पसंद आया, आप भी बनाईए, एंजोई किजिए, थेंक्यू, बबाई